टीम इंडिया और 140 करोड़ हिन्दुस्तानियों का सपना फिर से एक बार टूट गया है। टीम इंडिया पिछले 10 सालों से एक भी ICC की ट्रॉफी नहीं जीत पाई है और वहीं दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया एकमात्र एक ऐसी टीम बन गई है जिसने ICC की सारी ट्रॉफी अपने नाम किया है। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को WTC final 2023 मैच में हराकर पहली बार टेस्ट चैंपियन का खिताब अपने नाम किया। इस मैच में भारत के बल्लेबाजों ने बेहद निराशाजनक प्रदर्शन किया। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को मुकाबले जीतने के लिए 444 रनों का रिकॉर्ड लक्ष्य दिया था, जिसके सामने भारतीय बल्लेबाजी 234 रनों पर ढेर हो गई। आइए आपको बताते हैं ऐसे तीन बड़े कारण जिसके चलते टीम इंडिया को लगातार दूसरी बार WTC final में हार का सामना करना पड़ा। फिर एक बार टॉप ऑर्डर बल्लेबाजों ने किया निराश। इस मैच में टीम इंडिया के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज बड़ी पारी खेलने में कामयाब नहीं हो सके। ओपनर शुभमन गिल 13-18 दोनों पारियों में फ्लॉप रहे, जबकि Rohit Sharma के बल्ले से भी ज़्यादा रन नहीं निकले। उन्होंने पहली पारी में 15 जबकि दूसरी पारी में तिरालीस रन बनाए। इनके अलावा चेतेश्वर पुजारा के बल्ले से भी रन नहीं निकले। पुजारा ने 14 और 27 रन बनाए। Virat kohli ने दूसरी पारी में कुछ अच्छे शॉट्स लगाए, लेकिन वह उनचास रन पर आउट हो गए। वहीं पहली पारी में उन्होंने मात्र 14 रन बनाए। आईपीएल के तुरंत बाद मैच खेलना। इंडियन प्रीमियर लीग 2023 का फाइनल मुकाबला 29 मई को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला गया। हालांकि टीम इंडिया के कई खिलाड़ी इस मैच से पहले लंदन पहुंच चुके थे, लेकिन शुभमन गिल समेत कुछ खिलाड़ी 1 जून को लंदन पहुंच पाए थे। इसके चलते टीम के खिलाड़ी प्रैक्टिस मैच भी नहीं खेल पाए और दो महीने के लंबे टूर्नामेंट के बाद खिलाड़ियों को आराम भी नहीं मिला, जो इस हार का एक बड़ा कारण हो सकता है। अश्विन को प्लेइंग इलेवन में नहीं चुनना। कप्तान Rohit Sharma ने इस मैच में दुनिया के नंबर वन टेस्ट गेंदबाज रविचंद्रन अश्विन को प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं किया। उनके इस फैसले को लेकर तमाम दिग्गज क्रिकेटरों ने आलोचना भी की। सबका मानना है कि यदि इस मैच में अश्विन को मौका मिलता तो नतीजा कुछ और हो सकता था। बता दें कि पहली पारी में स्पिन गेंदबाजों को ज़्यादा मदद नहीं मिली, लेकिन दूसरी पारी में भारत के रविंद्र जडेजा ने तीन जबकि ऑस्ट्रेलिया के नाथन लियोन ने चार विकेट चटकाए थे, जिसके बाद रोहित की कप्तानी पर उठे सवाल। फैंस ने सोशल मीडिया पर जाहिर किया गुस्सा। सोशल मीडिया पर Rohit Sharma पर की कप्तानी पर गंभीर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। फैंस वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में Rohit Sharma की कप्तानी से बिल्कुल भी खुश नहीं दिख रहे हैं। यहां तक कई लोगों ने सोशल मीडिया पर Rohit Sharma से कप्तानी छोड़ने तक की बात कही है। वहीं एक यूज़र ने कहा कि अगले WTC में Rohit Sharma की जगह अजिंक्य रहाणे को टीम की कमान संभालनी चाहिए और Rohit Sharma को अपने बैटिंग पर ध्यान देना चाहिए। वहीं एक दूसरे यूज़र ने Rohit Sharma की कप्तानी में टीम इंडिया ने क्या-क्या गंवाया है, सब गिनवाया। एक और यूज़र ने आईपीएल ट्रॉफी के जरिए Rohit Sharma पर निशाना साधा। इसी तरह से फैंस ने Rohit Sharma की कप्तानी पर रिएक्शन दिए।